नमस्कार दोस्तों, आज हम देखेंगे nehru report 1928। तो पहले हम देखेंगे इस रिपोर्ट को क्यों लाया गया, फिर इसकी क्या रिकमेंडेशन थी और इसके आफ्टर इफेक्ट्स क्या हुए इंडिया में। तो देखिए, Simon Commission आया था 1928 में, तो सारे भारतीयों ने इसको अपोज करा था क्योंकि इसमें कोई भी Indian member नहीं था। अब इंडिया इस चीज़ को अपोज कर रहा था, तो तब Secretary of State जो लॉर्ड बर्कनहेड थे, तो उन्होंने Indian leaders को challenge करा कि अगर आप इतने ही कैपेबल हो तो आप अपना खुद का constitution ड्राफ्ट क्यों नहीं कर लेते हो। इस challenge को सारे पॉलिटिकल पार्टीज ने एक्सेप्ट करा और एक ऑल इंडिया पार्टी कॉन्फ्रेंस बुलाई गई, जिसमें एक कमेटी बनाई गई जो इंडिया का constitution ड्राफ्ट करेगा। अब इस कमेटी को हम बोलते हैं नेहरू कमेटी। इसके चेयरमैन थे motilal nehru और इसके Secretary थे Jawaharlal Nehru. इसके मेंबर थे Ali Imam, Tej Bahadur Sapru, Subhas Chandra Bose, Shuaib Qureshi, Mangal Singh, M S Aney, G R Pradhan. अब देखिए कमेटी फॉर्म हो गई है। अब इस कमेटी ने जो रिपोर्ट दी, जो रिकमेंडेशन दी, उसको हम बोलते हैं nehru report. तो इस कमेटी ने जो अपनी रिपोर्ट सबमिट करी थी वो Lucknow session में करी थी अगस्त 1928 में। तो अब देख लेते हैं इन्होंने क्या क्या रिकमेंडेशन दी। उस टाइम पे इंडिया में सबसे बड़ी डिमांड थी डोमिनियन स्टेटस की। तो इस कमेटी ने जो डिमांड करा कि इंडिया को डोमिनियन स्टेटस मिलना चाहिए। इस कमेटी ने रिकमेंड करा फंडामेंटल राइट्स को। इस रिपोर्ट ने कहा कि कोई भी आदमी या औरत जो 21 साल से ऊपर है उसको वोट डालने का अधिकार मिलना चाहिए। इस कमेटी ने बोला कि कोई भी आदमी या औरत जो इंडियन सिटीजन है उसको इक्वल राइट्स मिलने चाहिए। यहाँ पे आदमी और औरत की इक्वल राइट्स की बात कही गई। इस कमेटी ने कहा कि स्टेट का कोई भी रिलीजन नहीं होना चाहिए, सेकुलर स्टेट होनी चाहिए ये। इस कमेटी ने सेपरेट इलेक्टोरेट को सपोर्ट नहीं करा। यही एक पॉइंट जो था वो मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच में बोन ऑफ कंटेंशन बना। इस कमेटी ने रिकमेंड करा कि हम सेपरेट इलेक्टोरेट नहीं देंगे, हम क्या करेंगे, रिजर्वेशन देंगे माइनॉरिटी सीट्स के ऊपर। जैसे बंगाल और पंजाब में जहाँ पे मुस्लिम ज़्यादा थे वहाँ पे नॉन मुस्लिम को रिजर्वेशन देंगे, और बाकी इंडिया जहाँ पे मुस्लिम ज़्यादा मेजोरिटी में नहीं है वहाँ पे मुस्लिम को रिजर्वेशन देंगे, बट हम सेपरेट इलेक्टोरेट नहीं देंगे। इस कमेटी ने फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को रिकमेंड करा। इन्होंने बोला कि फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होनी चाहिए जिसमें जो रेजिडुअल पावर होनी चाहिए वो सेंटर के पास होनी चाहिए, यानी कि सेंटर ज़्यादा स्ट्रांग होगा स्टेट से। इस कमेटी ने कहा कि सेंटर में बाई कैमरल लेजिस्लेचर होना चाहिए और जो मिनिस्टर है वो रिस्पॉन्सिबल होने चाहिए टुवर्ड लेजिस्लेचर। इस कमेटी ने कहा कि इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशनल हेड गवर्नर जनरल होना चाहिए। इस कमेटी ने सुप्रीम कोर्ट को क्रिएट करने की प्रपोजल रखी।
इस कमेटी ने कहा कि प्रोविंस की जो क्रिएशन है वो भाषा के आधार पे होनी चाहिए। इस कमेटी ने बोला कि इंडिया की जो लैंग्वेज होगी वो कोई इंडियन लैंग्वेज होगी, वो हिंदी हो सकती है, संस्कृत हो सकती है या कोई भी इंडियन लैंग्वेज हो सकती है, पर हम इंग्लिश को पूरी तरह बंद नहीं करेंगे, हम इसका यूज़ परमिट करेंगे इंडिया में। तो ये थी रिकमेंडेशन nehru report की। अब देखते हैं इसकी आफ्टर इफेक्ट्स क्या थे। देखिए जो सबसे बड़ा पॉइंट था वो था सेपरेट इलेक्टोरेट्स का। मुस्लिम लीग ने इसी के ऊपर फाइट करा। अब जब ये report all India party conference में रखी गई तो मुस्लिम लीग ने कुछ रिकमेंडेशन दी कि इसमें कुछ चेंजेस होने चाहिए इस रिपोर्ट में। इन्होंने बोला कि आप जो है सेंट्रल लेजिस्लेचर में वन थर्ड रिप्रेजेंटेशन दो मुस्लिम्स को। इन्होंने बोला कि पंजाब और बंगाल में जो भी रिप्रेजेंटेशन होगी मुस्लिम्स की वो किस बेसिस पे होगी, पॉपुलेशन के बेस के ऊपर, कि जिसकी जितनी पॉपुलेशन है उतनी उसकी रिप्रेजेंटेशन ज़्यादा होगी। देखिए इस रिपोर्ट में क्या बोला गया था, इस रिपोर्ट में बोला गया था जहाँ पे किसी कम्युनिटी की जो मेजोरिटी है वहाँ पे माइनॉरिटी को सीट्स रिजर्व मिलेंगी। तो कायदे से क्या होगा कि बंगाल और पंजाब जहाँ पे मुस्लिम्स की मेजोरिटी है वहाँ पे नॉन मुस्लिम को रिप्रेजेंटेशन मिलेगी। पर मुस्लिम लीग इसके खिलाफ थी। वो बोलते थे कि इन दो प्रोविंसेस में हमें जो रिप्रेजेंटेशन है वो हमारी पॉपुलेशन के आधार पे मिलनी चाहिए। इन्होंने बोला कि तीन नए प्रोविंस बनने चाहिए, सिंध, बलूचिस्तान और नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस। अभी ये उन्होंने रिकमेंडेशन दे दी तीन। हिंदू महासभा ने अपोज करा न्यू प्रोविंस की फॉर्मेशन को और कम्युनल रिप्रेजेंटेशन जो मुस्लिम लीग कह रही थी बंगाल और पंजाब में, इसको अपोज करा। वो चाहते थे इंडिया में यूनिटरी सिस्टम हो, ना कि कम्युनल बेसिस के ऊपर। ऑल इंडिया कॉन्फ्रेंस में जिन्होंने अमेंडमेंट जो रखी थी वो थी, एक तो थी one third representation of Muslim League की सेंटर में हमारी होनी चाहिए, पंजाब और बंगाल में पॉपुलेशन के बेसिस के ऊपर जो है रिप्रेजेंटेशन मिलनी चाहिए मुस्लिम्स को। इन्होंने एक और पॉइंट दिया कि जो रेजिडुअल पावर nehru report के अकॉर्डिंगली सेंटर के पास रहेगी, इन्होंने बोला सेंटर के पास नहीं रहेगी। ये चाहते थे कि रेजिडुअल पावर जो है वो प्रोविंस के पास रहे। ये प्रोविंस को ज़्यादा स्ट्रॉन्ग चाहते थे सेंटर की बजाय। जिन्ना की ये डिमांड एक्सेप्ट नहीं हुई तो उन्होंने खुद के 14 पॉइंट जो है मार्च 1929 में प्रेजेंट करे। अब ये 14 पॉइंट जो है ये मुस्लिम लीग की जो फर्दर जो पॉलिटिक्स इंडिया में रहने वाली है उसका बेस फॉर्म करेंगे। जो सेपरेट इलेक्टोरेट था यही बोन ऑफ कंटेंशन बना था मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच में। अब ये पूरी की पूरी इंडिया की फ्यूचर की पॉलिटिक्स डिसाइड करने वाला है separate electorate. So thank you, thank you very much.